Hello everyone, my name is Vikram Pratap Singh and welcome to HP Academy. कैसे हैं आप लोग? मैं आपसे आज Indian Contract Act, एक नया एक्ट डिस्कस करना है मुझे। और Indian Contract Act जो कि बड़ा इंपॉर्टेंट है, आपके कहीं के भी किसी भी judiciary के सिलेबस में भी आता है और हर जगह ही आता है, और रोजमर्रा की जिंदगी में भी आप देखते होंगे कि Indian Contract Act की खासी अहमियत है। तो देखते हैं Indian Contract Act की जेनेसिस क्या है, ये ओरिजिनेट क्यों हुआ, आपके सिलेबस के लिए क्या चीजें इंपॉर्टेंट हैं और इसके प्रोसेस क्या है, फॉर्मेशन का क्या प्रोसेस है, इनके ऑब्लिगेशंस कहाँ हैं और इनकी इनकी एक तरह से क्या कहते हैं बाइंडिंग फोर्स या लीगली बाइंडिंग फोर्स क्या कहाँ लाई करते हैं। ये इसी तरीके इसी पैटर्न में आपसे Contract को डिस्कस करूंगा। और जब Indian Contract Act की जेनेसिस को या Contract Act की जेनेसिस को हम जब ट्रेस करने की कोशिश करते हैं तो आपको पता है ये कब का एक्ट है, नाइनटी, अ, 1872 का एक्ट है, नाइन्थ एक्ट ऑफ 1872 है, ठीक है, 1872 का नौवां एक्ट है जो उस ईयर में बनाया गया था। क्या उससे पहले कोई Contract नहीं था? क्या उससे पहले कुछ किसी इस तरीके की कोई, इस तरीके का कोई अफेयर्स या इस तरीके के कोई निगोशिएशंस नहीं होते होंगे? तो हमें इसको समझना है कि ये है क्या, था क्या, ठीक। तो जब हम Contract Act की बात करते हैं तो मैं स्टार्ट करता हूं एक फ्रेज से जहां की कहता है कि समाज जो है, रिलेशन, सोसाइटी जो है, society is a net of social relationship. समाज सामंद, सामाजिक संबंधों का जाल है, ठीक है। समाज क्या होता है? सामाजिक संबंध, सोशल रिलेशन, सोशल अफेयर्स का जाल होता है। और वहां से मैं इसकी जेनेसिस को उठाता हूं और कहता हूं कि अगर समाज में रहने वाले लोग, सोसाइटी में रहने वाले लोग एक दूसरे से कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ म्यूचुअल ऑब्लिगेशंस को क्रिएट करते हैं, इनके बीच में कुछ ना कुछ निगोशिएशंस होते रहते हैं, कुछ ना कुछ अफेयर्स होते रहते हैं, किसके रिगार्डिंग? अपनी डेली रूटीन के लिए, अपनी डेली लाइफ के लिए कुछ ना कुछ ऑब्लिगेशंस होते रहते हैं। ऐसा तो सोसाइटल ऑब्लिगेशन है। अब क्योंकि सोसाइटल ऑब्लिगेशन ये समाज में इनहेरेंट तौर पे है, इसके बिना समाज समाज नहीं है, तो अब इन ऑब्लिगेशंस को, इन निगोशिएशन को आइडेंटिफाई करने की जरूरत पड़ी, इन ऑब्लिगेशंस को समझने की जरूरत पड़ी कि कौन से ऑब्लिगेशन जिसकी लीगल, लीगल बाइंडिंग फोर्स होनी चाहिए, कौन से जिनको कि हम इन्फोर्स नहीं करा सकते, ऐसे होने चाहिए।
तो जो लीगली बाइंडिंग फोर्स के लिए हमने एक ऑब्लिगेशन बनाया, जो समाज ने एक दूसरे को लिए ऑब्लिगेशन बनाया, वो क्या है, उनके ऊपर जब हम बाइंडिंग फोर्स रखते हैं या उनको हम यूनिफॉर्मिटी देते हैं, उनको हम एक रूपता देते हैं, तो हमें Indian Contract Act की जेनेसिस वहां से हम ट्रेस करते हैं। इसके उद्देश्य को हम समझिए, इसके उद्देश्यों को समझिए कि Indian Contract Act का उद्देश्य क्या है। समाज में रहने वाले लोगों के बीच में होने वाले जितने भी निगोशिएशंस हैं, जो भी ऑब्लिगेशन क्रिएट हो रहे हैं, उनका एक यूनिफाइड वर्जन है जो कि Indian Contract Act के तौर पे यहां रख दिया गया 1872 में रिकॉग्नाइज करके। लेकिन जब हम Contract Act की जेनेसिस को देखते हैं तो Indian Contract Act डिराइव किया गया कहां से? ब्रिटिश ब्रिटिश Contract से। ब्रिटेन में कॉन्ट्रैक्ट्स को हम कैसे देखते हैं? As a customary practices, customary practices, ठीक है, या और कैसे देखते हैं? रूल्स, या और कैसे ट्रेस कर सकते हैं? It is a common conscience, common conscience, common conscience है जो यहां समाज में रहने वाले लोग हैं, इनका एक कॉमन कंसाइंस है। कॉमन क्यों है? क्योंकि इसमें एक म्यूचुअलिटी होती है। म्यूचुअलिटी और Contract दोनों एक दूसरे के पैरेलल रन करते हैं। अगर म्यूचुअलिटी नहीं होगी तो Contract नहीं होगी। That is consent वाला पार्ट अभी बाद में डिस्कस करूंगा। जहां लोग, जब हम जूरिस्ट को हम ट्रेस करते हैं तब हमने देखा होगा मेन साहब को, मेन मेन साहब कहते हैं कि जब कोई भी प्रोग्रेसिव सोसाइटी होगी तो वो स्टेटस टू Contract की तरफ मूव करेगी, Contract की तरफ मूव करेगी। स्टेटस टू Contract को मैं समझाऊं अगर आपको, तो स्टेटस क्या होता था आप समझना। स्टेटस हेरिडेटरी रन करता था। जैसे कोई एक राजा हो गया, किंग, तो उसका जो बेटा होगा, सन जो होगा, वो भी क्या होगा? राजा ही होगा, राजकुमार होगा। और दूसरा, अगर एक कोई किसान हो गया, मतलब एक नादा, एक साधारण सा आम आदमी हो गया, आप वाला नहीं, आम आदमी हो गया, ठीक है, कोई एक जनरल सोसाइटी का एक अदना सा आदमी हो गया, तो उसका बेटा भी क्या होगा? एक अदना सा ही होगा। मतलब एक तरह का ये था। कहने का मतलब है आप अपने स्टेटस को बाय बर्थ पाते थे।
यही था। लेकिन जब ये Contract था, क्या किंग किसी के साथ ऑब्लिगेशन बना सकता था? ऑब्लिगेशन था नहीं। किंग राजा होता था और ये उसका, उसकी प्रजा होती थी। इधर से चाहे जो कमांड आ जाए, लेकिन इधर से कोई भी कमांड को एक्सेप्ट करने के लिए नहीं था, इसकी कोई लायबिलिटी नहीं था। अगर आपने होफील्ड को भी पढ़ा होगा तो जहाँ पावर है वहाँ लायबिलिटी की बात होती है ना। तो एक का पावर था और दूसरे की डिसेबिलिटी थी, दूसरा डिसेबल था, वहाँ राइट को नहीं यूज कर सकता था उसके खिलाफ। लेकिन जब हम Contract की बात करते हैं तो Contract आता है म्यूचुअलिटी से। म्यूचुअलिटी से, म्यूचुअलिटी में क्या होता है, एक की राइट, एक का राइट है, दूसरे का ऑब्लिगेशन है। ऑब्लिगेशन को कैसे हम डिफाइन करेंगे? It is a duty enforceable by law, enforceable by law, it is a obligation, ठीक है। तो म्यूचुअलिटी जब Contract की बात आएगी तो एक का राइट होगा, दूसरे की ड्यूटी होगी। लेकिन स्टेटस की बात आती थी तो केवल कमांड होता था, इधर से कोई भी लायबिलिटी नहीं होती थी। तो जो प्रोग्रेसिव सोसाइटी होगी वो लोगों को, मतलब एक मोनार्की जो सिस्टम है उसको खत्म करेगी। तो पहले राजा हुआ करते थे, फिर छोटे राजा बने, फिर उसके बाद फिर कॉन्स्टिट्यूशन आ गया, सारे राजा खत्म, सभी राजा रंग खत्म, किसी के पास स्टे-, स्पेशल स्टेटस अब नहीं है। आर्टिकल 18 बता दिया कि कोई भी राजा अब नहीं रहा, कोई भी स्पेशल टाइटल आपके पास नहीं है, ठीक है। कॉन्स्टिट्यूशन आ गया, मान लो अब कॉन्स्टिट्यूशन आ गया, सोसाइटी मूव कर रही, सोसाइटी प्रोग्रेसिव वे में है। इसने क्या ऑप्ट किया, जब से कॉन्स्टिट्यूशन आया तो इसने कह दिया, कह दिया कि सभी व्यक्तियों के पास एक अगर कॉन्सेंट है, कॉन्सेंसस एडिडम है, म्यूचुअलिटी है, देन वो Contract कर सकते हैं और कोई भी ट्रांजैक्शन के बीच में कर सकते हैं। तो प्रोग्रेसिव सोसाइटी की जो नींव है वो किस पे डिपेंडेंट है? Contract पे। तो मेन साहब ने सही कहा था कि जब प्रोग्रेसिव सोसाइटी आएगी तो वो स्टेटस टू Contract की तरफ मूव करेगी, और जो यहाँ मैंने आपको एग्जांपल के तौर पे दिखाया। तो अब यहाँ राइट्स तो क्रिएट किए जाए गए, अब यहाँ राइट्स कौन क्रिएट कर रहा है, क्वेश्चन ये उठा, यहाँ राइट्स कौन क्रिएट कर रहा है? राइट्स क्रिएट कर रहा है ए और बी, पार्टीज अपने दूसरे के लिए, एक दूसरे के लिए राइट्स क्रिएट कर रहे हैं। तो it is a law made by parties. तो contract is a law made by parties, whether it is a legislation, नहीं, ये law है, इसको लेजिस्लेचर ने पास तो किया है, इसमें इनैक्टमेंट है, लेकिन ये इट इज, जब, जब हम इसकी बात करते हैं, it is a peculiar branch of law. Peculiar branch of law का मतलब क्या है? लोग अपने राइट्स एंड ड्यूटी, अपने ऑब्लिगेशन को खुद ही क्रिएट कर रहे हैं, लेकिन जब ये डिफॉल्ट होगा तब ये उसको प्रोटेक्ट करने के लिए एक लेजिस्लेशन की जरूरत पड़ती है, उनको प्रोटेक्ट करने के लिए जरूरत पड़ती है। law जो बनाया जा रहा है, जो राइट्स ओरिजिनेट हो रहे हैं, right originated by A and B, लेकिन उनको enforceable by contract, enforceable by contract act. तो ओरिजिन, ओरिजिनेट कहां से हो रहा है? ए और बी के बीच में। इसीलिए कहते हैं proposal and acceptance becomes agreement. Agreement enforceable कब होगा? जब Contract आएगा। तो agreement is made by parties and contract is made by law. Law आया देन इन्फोर्शिएबल है, लेकिन एग्रीमेंट इन्फोर्शिएबल है? ऑब्वियसली नहीं, एग्रीमेंट इन्फोर्शिएबल नहीं है। ठीक है, अब एग्रीमेंट ऑब्लिगेटरी है, इन्फोर्शिएबल नहीं है, लेकिन Contract जब उसमें जुड़ जाता है तो वो उसको इन्फोर्शिएबल बनाता है, इसीलिए हमें इनेक्टमेंट या लेजिस्लेशन की जरूरत पड़ी। कुछ क्लियर हुआ? अब फिर एक, एक बात समझिए, 1872 का एक law जो कि 2020 में फॉलो किया जा रहा है, क्या ऐसा कोई law है जिसने इसको कंसीडर किया होगा? क्योंकि Indian Contract Act नहीं, Contract Act, Contract Act जो है वो बेस्ड है किस पे? कस्टमरी प्रैक्टिसेस पे, रूल्स पे, कॉमर्शियल, कॉमन कंसाइंस पे, और साथ ही साथ कॉमन कंसाइंस के साथ साथ ये बेस्ड है कॉमन law पे, similar to common conscience, common law पे बेस्ड है। कोर्ट ने कोई जुडिशियल डिसीजन दिया है उस पे भी बेस्ड है, कोई कस्टमरी प्रैक्टिसेस हैं उस पे भी बेस्ड है। लेकिन किनकी कस्टमरी प्रैक्टिसेस? ये जो फॉरेन में, ब्रिटेन में जो मानी जाती थी उन कस्टमरी प्रैक्टिसेस पे बेस्ड है। इंडिया में क्यों लाया गया? इंडिया में कैसे लाया गया? इंडिया में लाने के लिए दो प्रोविजन है कॉन्स्टिट्यूशन के, आप हमेशा याद रखना, जो हमेशा हेल्प करते हैं पुराने लॉज को कैरी करने के लिए। क्या करते हैं? कैरी करते हैं। किसमें? नए लॉज में, न्यू सोसाइटी में। मतलब पुराने लॉज का मतलब laws enforceable before the constitution. तो वेदर इट इज, यहां आज मान लो कॉन्स्टिट्यूशन आज इन्फोर्शिएबल हुआ है आज की डेट पे, तो इससे पहले के जो लॉज हैं इनको अगर कैरी करना होता है तो उनकी जेनेसिस कहां से होती है, उनको राइट कहां से मिलते हैं।
इनको राइट मिलते हैं इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन से। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का section 372 read along with section 395, दो प्रोविजंस हैं, सेक्शन 372 और 395। 372 बात करता है कि कोई भी अगर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट में कोई भी प्रोविजन रहे होंगे, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया 19, अ, एक्ट 1935 में कोई भी प्रोविजन रहे होंगे, उनको कॉन्स्टिट्यूशन ने ऑप्ट किया है अनलेस कि वो इनकंसिस्टेंट ना हो। ठीक। दूसरी बात करता है रिपील्स की बात करता है। रिपील्स, रिपील्स हैं 395 में, उसमें कहता है कि अगर कोई भी law जो कि एक्सप्रेसली रिपील नहीं कर दिया गया और वो इन्फोर्शिएबल था कब, कॉन्स्टिट्यूशन बनने से पहले, तो उनको, उन लॉज को हम कैरी करके उनको मानेंगे कि वो अभी भी इन्फोर्शिएबल हैं। और अगर वो एक्सप्रेसली नहीं है, मान लो, मान लो प्रिवी काउंसिल के जजमेंट हो गए या 1947 का एक्ट हो गया, तो ये सारे प्रोविजंस अगर एक्सप्रेसली रिपील नहीं किए गए तो माना जाएगा कि वो अभी भी इन्फोर्शिएबल हैं। तो इसलिए हम कहते हैं Indian Contract Act 1872 आज भी इन्फोर्शिएबल है। वो पावर कहां से पाता है? इस जगह से पावर पाता है, जो कि आपका सेक्शन, अ, आर्टिकल, सॉरी, आर्टिकल, आर्टिकल थ्री नाइंटी, अ, 372 एंड 395 है। अब देख लेना एक बार, समझ में आ जाएगा मैं क्या कह रहा हूं। फिर अब जब ये बनाया गया तो ये देखा गया कि ये कहां का सब्जेक्ट मैटर हो सकता है, मतलब स्टेट इस पे law बना सकता है या सेंटर इस पे law बनाएगा। मेन प्रश्न ये भी उठा। तो आप हमेशा याद रखना, सेंटर इस पे law नहीं बनाता है स्पेसिफिकली। ये कंकरेंट लिस्ट, कंकरेंट लिस्ट आपको पता है कॉन्स्टिट्यूशन में, कंकरेंट लिस्ट में 47 एंट्रीज है ना, तो उन 47 एंट्रीज में कंकरेंट लिस्ट में कॉन्स्टिट्यूशन फॉल करता है, इसलिए protected and supported by constitution है। अब जब हम कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स की बात करते हैं, राइट टू Contract क्या एक राइट टू Contract क्या एक तरीके के प्रोटेक्टेड राइट है? हाँ, राइट टू Contract एक ऑब्लिगेशन है। ये आपका काइंड ऑफ, uh, कोई भी मतलब इस तरह के अपने राइट को जेनेसिस करना, अपने राइट को ओरिजिनेट करना, ये आपका, uh, पर्सनल राइट हो सकता है, पर्सनल राइट है, आप उसको कोई बात नहीं कर सकता, इट इज प्रोटेक्टेड राइट। ठीक है, इसकी जेनेसिस कहां होती है? Indian Contract Act itself read along with constitution. तो अगर कोई भी Contract बनाया गया है तो इट, इट मींस कोई भी law बनाया गया है, it means it is all up to the parties, it is all up to the laws to make the law perfect and, uh, and obligatory.
तो यहाँ पार्टीज के पास फ्री हैंड है कि वो कभी भी कोई भी Contract कर सकते हैं, ऐसे Contract जो कि वैलिड टर्म्स पे हैं, जो कि जिनको कि एक्सप्रेसली प्रोहिबिट नहीं किया गया हो या कोई भी, अ, जो Indian Contract Act ने जिस चीज को रोक ना दिया हो एक्सप्रेसली, तो ऐसे Contract वो कर सकते हैं। क्लियर? तो अब क्वेश्चन ये उठा कि जब ये कंकरेंट लिस्ट का सब्जेक्ट है तो इस कंकरेंट लिस्ट में क्या बनाया गया है, कौन से रूल्स ऐसे, कौन से रेगुलेशंस उसको बनाए गए हैं। तो कंकरेंट लिस्ट में केवल यूनिफाइड एंड आइडेंटिफाई किया गया है कॉन्स्टिट्यूशन के टर्म्स को, जिन पे की, जिन पे की पार्टीज अपने राइट्स एंड ड्यूटीज को नहीं, अ, करेंगे या नहीं करेंगे, ऑप्ट करेंगे। तो पार्टीज फ्री हैं ऐसे काम करने के लिए, ऐसे Contract करने के लिए जो कि, जो कि प्रोहिबिटेड ना हो। मान लो किसी law ने कहा, किसी law ने कहा, किसी law में मेंशन किया गया है कि ट्रेड को रिस्ट्रेन करने वाला कोई भी Contract आप नहीं करोगे। अगर आप दोनों पार्टीज ने ट्रेड को रिस्ट्रेन करने वाला, रिस्ट्रिक्ट करने वाला भी कोई ट्रेड कर देते हो तो क्या अलाउ किया जाएगा? ऑब्वियसली नहीं अलाउ किया जाएगा, वो क्योंकि वॉइड है, ऐसे एग्रीमेंट्स को वॉइड बनाया गया, ऐसे एग्जिस्टेंस में नहीं आएँगे। लेकिन अगर किसी प्रोविजन को जिसको कि पूरे Contract Act में जो कि, अ, सेक्शन 1 टू 75 है, जो कि रूल्स एंड रेगुलेशन बताता है, उसके बीच में अगर कोई भी Contract किया गया है और इनके जो भी रूल्स एंड रेगुलेशन है उनको फॉलो करते हुए किया गया है, then it is a valid contract and law अब सपोर्ट करेगा कि अगर इसको इन्फोर्स नहीं कराया गया तब क्या किया जाएगा। तो तीन तरीके हैं इसको समझने के। इसको मैं हटाऊँगा अब, अ, ये, ये वाला पार्ट। प्राचीन समय में बार्टर सिस्टम होता था। अब आप जाते हो सीसीडी पे बैठते हो, वो कॉफी ले आके रख देता है आपके पास और आप पीते हो, पैसे देते हो, चले आते हो। इवन आपने किसी को कुछ नहीं कहा, फिर भी आपने उस ट्रेडिशन को फॉलो किया जो आजकल सोसाइटी में व्याप्त है। वहाँ भी इंप्लाइड टर्म्स पे Contract हो रहा है, ठीक है, वहाँ भी इंप्लाइड टर्म्स पे Contract हो रहा है। पापा आपको पढ़ने के लिए पैसे दे रहे हैं तो आप पापा को फोर्स नहीं कर सकते हो कि पापा आप पैसे दो, क्योंकि यहाँ कोई भी Contract इंप्लाइड तौर पे नहीं है। वहाँ natural and love and affection की बात होती है, तो वहाँ भी Contract नहीं ओरिजिनेट हो रहा है। क्लियर? तो अब इसको समझना कि ए और बी दो व्यक्तियों ने अपने राइट्स एंड ड्यूटीज को बनाया। ए और बी के बीच में राइट्स एंड ड्यूटीज, अ, बन के आई, ठीक, और it is a created by parties, it is a created by parties. फिर <clears throat> It is created by parties. तो राइट्स may be created by process of legislation. कोई भी राइट्स एंड ड्यूटी कैसे क्रिएट किया जाता है? बाय प्रोसेस ऑफ लेजिस्लेशन या तो और Contract. ठीक है, या तो लेजिस्लेशन के माध्यम से या तो Contract के माध्यम से। Right to contract, right to contract, समझना, right to contract it is a legislation, constitution से सपोर्टेड है क्योंकि ये लेजिस्लेटिव राइट है। लेकिन what to contract, what to contract, why, how to contract, how to contract, ठीक है, वाई टू Contract, ठीक है, व्हेन टू Contract, ये सब क्या है? ये सब क्या है? ये rights and duty and obligation made by parties है, मेड बाय Contract है। It means the terms of the contract, the terms of the contract are the right and duties made by parties, made by parties. Clear? ये सारी बातें कहां मेंशन की गई? यहां। अब इसके बियॉन्ड अगर आपके जाके कर रहे हो, then there is relief, there is relief, there is a remedy, there is a remedy. ठीक, रेमेडी अवेलेबल है, ये देखी जाएगी। मैनर, अगर कोई ऐसे मैनर हैं जो कि law में मेंशन कर दिए गए हैं, ऐसे कोई भी मैनर जो कि law में मेंशन कर दिए गए हैं, उन मैनर को फॉलो किया जाएगा। जो रेमेडी अवेलेबल है इनके मैनर को ना फॉलो करने पे उनको रिलीफ, वो रेमेडी, वो रिलीफ आपको मिलेगी। तो कहने का मतलब है एक Contract है, दूसरा ऑब्लिगेशन है और तीसरी रिलीफ है। तो इसके अगर हम फ्रेमवर्क को देखें तो Contract Act ऐसे ही रन करता है। सबसे पहले फॉर्मेशन का पार्ट है, क्या है? फॉर्मेशन। ये हटाता हूं, फॉर्मेशन का पार्ट है। सबसे पहला क्या पार्ट है? Three, there are three types. First one is formation.
फॉर्मेशन। फॉर्मेशन कहां से कहां तक मेंशन है? सेक्शन, अ, सेक्शन टू, अ, टू से ले लेते हैं, टू से section two to section thirty, it is a formation. यहां फॉर्मेशन की बात करता है। दूसरा ऑब्लिगेशन, दूसरा है क्या बात करता है? ऑब्लिगेशन, ये है सेक्शन थर्टी सेवन, ठीक है। इसके बाद है ऑब्लिगेशन के बाद है रेमेडी। ऑब्लिगेशन कंप्लीट नहीं हुआ, ऑब्लिगेशन फुलफिल नहीं हुए, तो हमें क्या मिलती है? Remedy, that is compensation, compensation, ठीक है, या स्पेसिफिक परफॉर्मेंस, या इंजंक्शन अगर चाहिए है, इंजंक्शन या रेस्टिट्यूशन, रेस्टिट्यूशन एटसेट्रा, ठीक है। ये इस तरीके के रेमेडीज इसमें अवेलेबल हैं। तो कहने का मतलब है अगर एक वैलिड वैलिड Contract बन गया, वैलिड Contract बन गया, देन सेक्शन थर्टी सेवन कहता है कि that contract must be performed, performed by the parties, by the parties, and if the parties fail to perform, then जो डिफॉल्ट, जो, जो एग्रीव्ड पार्टी है, he may approach to the court for enforcement of that, uh, for the enforcement of the contract. ठीक, तो ये ऑब्लिगेशन को अगर नहीं किया गया देन ये रेमेडी अवेलेबल है, कोर्ट इस रेमेडी को दूसरी पार्टी को, एग्रीव्ड पार्टी को प्रोवाइड करती है। तो रेमेडी कहां दी हुई है? रेमेडी आपकी सेक्शन सेवेंटी थ्री टू सेवेंटी फाइव हो गया, कंपनसेशन की बात करता है। स्पेसिफिक परफॉर्मेंस जो एक्ट है, स्पेसिफिक परफॉर्मेंस एक्ट में देख लो सेक्शन टेन टू ट्वेंटी फाइव हो गया, ठीक है। फिर इंजंक्शन की बात करते हो, इंजंक्शन आप thirty six to forty three, I think forty three हो गया। रेस्टिट्यूशन की बात करते हो Indian Contract Act में सेक्शन सिक्सटी फाइव में या सिक्सटी फोर में, सेक्शन सिक्सटी फोर एंड सिक्सटी फाइव में, ठीक है, रेस्टिट्यूशन की बात कर दी। Contract यही है, बेसिकली Contract यही है। अब इसके अलावा क्या बचता है? इसके अलावा बचता है कि different type of contract, different modes and different types of contract. Different types of contract में हो गया, एक हो गया आपका कॉन्टिंजेंट Contract, ठीक है, सेक्शन थर्टी वन टू थर्टी सिक्स, ठीक है, कॉन्टिंजेंट Contract. दूसरा हो गया आपका एंटीसिपेटरी ब्रीच वाला पार्ट, ये भी आपका इस फेलियर ऑफ परफॉर्मेंस को लेके है, तो एक आपका इस पे अलग डिस्कशन हो जाएगा हमारा। 39 ऑनवर्ड्स है, 39 एंड 40, uh, 52 एंड ऑल, 54। फिर इसके बाद रिसिप्रोकल प्रोमिसेस हो गए, प्रोमिसेस, देन क्वासी Contract हो गया, क्वासी Contract जो कि इसी का एक पार्ट है, ठीक। क्वासी Contract आपका हो गया सेक्शन 68 टू 72, ठीक है। रिसिप्रोकल प्रोमिसेस हो गए 54, 50, उसमें मैं आपको बता दूँगा कौन कौन से डिफरेंट डिफरेंट प्रोविजंस हैं। रिसिप्रोकल प्रोमिसेस हो गए। इसके अलावा क्या है, इसके अलावा ये तो हो गया जनरल Contract, जनरल Contract. इसके अलावा है स्पेसिफिक Contract. स्पेसिफिक Contract क्या है, जिसमें आप इंडेमनिटी, गारंटी, बेलमेंट, बेलमेंट, प्लेज और एजेंसी, इतना हम देखते हैं, ठीक है। ये स्पेसिफिक Contract है क्योंकि ये पर्टिकुलर या स्पेशल Contract के तौर पे इनको यूज किया जाता है। इसके अलावा क्या था, Indian Contract Act में सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट भी हुआ करता था और साथ ही साथ उसके पार्टनरशिप एक्ट भी हुआ करता था, जिनको कि अलग कर दिया गया, उनको भी स्पेसिफिक ब्रांच कर दिया गया, उनको भी सेपरेट कर दिया गया, ठीक है। 1930 और 1932 में आपको पता है, अ, पहले, अ, पहले, अ, ये जो प्रोविजन है 75 के बाद से लेके वन ट्वेंटी, अ, 123 तक, उससे, उसके बीच में आपका सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट हुआ करता था और टू, अ, ट्वें-, अ, 237 ऑनवर्ड्स जो था वो आपका पार्टनरशिप एक्ट हुआ करता था, उसको हटा दिया गया, उसको यहाँ से हटा दिया गया। तो अब ये तो हो गया इसका फॉर्मेशन। तो क्वेश्चन यही यहाँ से उठता है कि फॉर्मेशन क्या है, ऑब्लिगेशन क्या है और रेमेडी क्या है। यही है Indian Contract Act का प्रारूप, यही है इसका बेसिक ड्राफ्ट। क्लियर? अब फिर से हम आते हैं इस पे। अब देखो, दो प्रोसेस से बन गया, लेकिन लेजिस्लेशन ने जो Contract बनाया, लेजिस्लेशन ने जो Contract बनाया वो क्या किया उसने, Indian Contract Act के तौर पे नाइनटी, अ, अ, नाइन्थ ऑफ 1872 बनाया इसने। इसमें डिफाइन किया गया टू एच, टू एच जो कि डिफाइन करता है किसको, Contract को। Contract को। Contract क्या है, एग्रीमेंट इनफोर्शिएबल by law is contract, is contract. ऐसा कौन कहता है? ये इन्होंने डिफाइन किया कि agreement enforceable by law is a contract. तो there must be an agreement, या एग्रीमेंट की एक रिक्वायरमेंट हो गई, फिर उसके बाद it must be enforceable by law, तब वो बनेगा क्या? Contract. It means agreement plus enforceability is equal to contract. Agreement plus enforceability is equal to contract. इसका मतलब है there might be chance of agreements that are enforceable and that are not enforceable, not enforceable. तो सभी एग्रीमेंट जो हैं वो Contract नहीं होते हैं, कुछ एग्रीमेंट जिसमें कि इन्फोर्सिबिलिटी आ जाती है दैट इज Contract. अभी आप समझना, सभी एग्रीमेंट Contract नहीं होते हैं जिनमें केवल वही एग्रीमेंट Contract होते हैं जो कि इन्फोर्सिएबल, इन्फोर्सिएबल होते हैं। इसका कहने का मतलब है कि whether agreement is enforce-, whether agreement is enforceable और नॉट। तो एग्रीमेंट क्या इन्फोर्सिएबल होता है या Contract इन्फोर्सिएबल होता है, law की परिधि किसमें आती है? तो कहने का एक सी-, सीधा और सिंपल तात्पर्य है कि जब कोई भी एग्रीमेंट सपोर्टेड बाय law होगा तभी वो इन्फोर्सिएबल होगा, अदरवाइज वो इन्फोर्सिएबल नहीं होगा। ठीक है, तो अब यहां देखो, अब आपके सामने फिर से एक क्वेश्चन आएगा, agreement arises between the parties, समझना, और contract arises, contract arose by the law. Contract is a genesis of law, but agreement is a genesis of parties. क्योंकि प्रपोजल एंड एक्सेप्टेंस, एक का प्रपोजल आता है और एक का एक्सेप्टेंस आता है, दोनों क्या बनाते हैं? एग्रीमेंट बनाते हैं। तो पार्टीज ने एग्रीमेंट बनाया और law ने Contract बनाया। पार्टीज ने एग्रीमेंट बनाया, law ने Contract बनाया। तो याद रखना हमेशा, भूलना मत। कभी आपसे क्वेश्चन ये पूछ सकता है कि whether agreement is made by parties and contract is made by law and law, uh, contract is made by parties and agreement is made by law. अगर आपसे ऐसे क्वेश्चन पूछ ले कि दो इसमें फ्रेजेस हैं जिनको कि सही करिए, आपको इनको करेक्ट करिए, अपने इनकी सही जगह पे दीजिए इनको, तब आप क्या बताओगे कि agreement is made by parties and contract is made by law. क्योंकि एग्रीमेंट जब तक इन्फोर्सिएबल नहीं होगा तब तक वो Contract नहीं होगा, और जब इन्फोर्सिएबल है इस, इसका मतलब इन्फोर्स करा रहे हो ना, that is a binding obligation. तो law क्या करता है, एक बाइंडिंग ऑब्लिगेशन क्रिएट करता है। तो बाइंडिंग ऑब्लिगेशन जब तक नहीं है वो law है। तो law ऑफ मॉरलिटी और law ऑफ, uh, लेजिस्लेशन दोनों में अंतर है। एग्रीमेंट मॉरल ही बचता है, एग्रीमेंट में मॉरलिटी ही बचती है क्योंकि उसमें बाइंडिंग फोर्स नहीं है। इसीलिए हमेशा क्या कहा जाता है, law is a command of sovereign, जिसमें कि एक बाइंडिंग फोर्स है, backed by sanction. Backed by sanction का मतलब है क्या? बैक्ड बाय सैंक्शन का मतलब है कि वो इन्फोर्शिएबल बनाया गया है, उसका कुछ ना कुछ शास्तियाँ मेंशन की गई हैं, उसकी कुछ ना कुछ रेमेडीज अवेलेबल हैं अगर उसको कोई फॉलो नहीं करता है। It is a backed by sanction. ठीक है, समझ में आ रहा है? तो ऑस्टिन साहब की ये डेफिनेशन थी, मैंने नहीं बनाया। तुलसीदास जी ने पहले भी कहा है इसको, तुलसीदास जी ने पहले भी इसको कहा है कि भय बिन होए न प्रीत। तो पहले भी तो Contract में यही होते थे कि भय, भय तो दिखाना ही पड़ता था। तो जब उसमें भय आ जाए, किसी जनरल प्रॉमिस में जब भय आ जाए, तब वो इन्फोर्शिएबल होता है। तो जनरल प्रॉमिस में जब वो रेगुलेशंस आ जाए, रूल्स आ जाए, law आ जाए, देन वो इन्फोर्शिएबल होगा। और law कहां मेंशन किया गया है, वो है सेक्शन 10 में। सेक्शन 10 में अभी नहीं जा रहे हैं, लेकिन अभी मैं आपको बताता हूं कि सेक्शन 10 में कुछ ऐसे रिक्वायरमेंट या एसेंशियल्स हैं, अगर उनको कंप्लीटली सेटिस्फाई कर दिया गया then contract, then agreement is a contract, otherwise it is a contract, it is not contract, it can not be a contract. तब क्या होगा? वॉइड हो सकता है, वॉइड हो सकता है, वॉइड एग्रीमेंट। वॉइडेबल एग्रीमेंट होते हैं क्या? ऑब्वियसली नहीं हो सकते, कभी भी नहीं हो सकते voidable agreement. Able to be void कोई एग्रीमेंट नहीं होता, मैं अभी आपको बताऊंगा, इसको जस्टिफाई भी करूंगा। तो एक वैलिड होगा या एक वॉइड होगा, वॉइडेबल एग्रीमेंट नहीं होता। वॉइड हो गया इसका मतलब है nothing in the eye of law, law ने उसको कुछ कंसीडर ही नहीं किया। दो लोगों के बीच में निगोशिएशंस होते हैं, उन निगोशिएशन को परफेक्ट होते हैं, अगर उन निगोशिएशन में इन्फोर्सिबिलिटी आ जाती है तो Contract होते हैं और नहीं आती है तो वो वॉइड होते हैं। That's it. There are multiple negotiations, there are multiple negotiations, ठीक है, उन निगोशिएशन पे ये बेस बनता है, ठीक है। अब उन निगोशिएशंस को करने के पीछे का लॉजिक क्या है? Contract हमेशा बनाया किस लिए जाता है, क्यों बनाया जाता है, आपको पता है, क्योंकि फॉर समथिंग। Contract हमेशा किस चीज के लिए बनाया जाता है? समथिंग। ये जो समथिंग है ना, समथिंग है ना, ये ना हो तो Contract का मतलब जीरो। बिना किसी पर्पस के Contract नहीं बनाया जा सकता। तो something is something in the eye of law, eye of law. अगर ये समथिंग ना हो तो क्या Contract बन सकता है? ऑब्वियसली नहीं बनेगा। क्यों? क्योंकि something is a price, something is a price. Price of what? Price of negotiations, negotiations, that is promise. Something is price of promise, और ये something is what? Something is consideration. ठीक है, तो कहने का एक मतलब है कि ए और बी, देखो प्रपोजल एंड एक्सेप्टेंस क्या बनाते हैं? एग्रीमेंट बनाते हैं, और इन पे इन्फोर्सिबिलिटी आती है तो Contract बनता है, और इन प्रपोजल, यही प्रपोजल जब एक्सेप्ट कर लिया जाता है देन क्या बनता है? वो प्रॉमिस बनता है। और जब प्रॉमिस, प्रॉमिस किस लिए बनाया गया है, वो जब अमाउंट मेंशन कर दिया जाता है, वो कंसिडरेशन मेंशन कर दिया जाता है, तो उसे हम कहते हैं कि दिस इज कंसिडरेशन। इसीलिए law कहता है हमेशा कि कंसिडरेशन को जब अभी बाद में समझेंगे तो मैं आपको बताऊंगा कि consideration is a price of promise, price of promise. Promise क्या है? निगोशिएशन। निगोशिएशन जब वैलिड होता है तो प्रॉमिस बनता है, और यही प्रॉमिस जब कंसिडरेशन के साथ आता है देन वो एग्रीमेंट को सपोर्ट करता है, एग्रीमेंट की जेनेसिस होती है, और बाद में हम क्या बनाते हैं? उसी से Contract बनाते हैं। कब वो? जब वो इन्फोर्सेबल हो जाए। समझ में आया? ठीक है, एक तो बात ये हो गई, एक तो छोटा सा अभी एक इनिशियल डिस्कशन यही था। फिर से अब आते हैं, इसको हटाते हैं। अब एक क्वेश्चन ये बस उठता है जो मैं अभी आपसे डिस्कस भी कर रहा हूं, तो आपसे कभी-कभी मेंस में या इंटरव्यू में पूछ सकता है कि whether contract is a law, क्या Contract law है? Yes, it is law, it is law, law made by parties. Is contract a law? अगर आपसे पूछे कोई कि क्या Contract law है, तो आप कहोगे yes, it is law, it is law, law made by parties, made by parties, parties, it is a law made by parties.
And parties are, parties are bound by law, bound by law. Parties are bound by law. Law क्या कहता है? It is enforceability, enforceability, ठीक है, it is enforceability. Enforceability is given under section 37. 37 क्या कहता है? It is obligation. Obligation, obligation कहां डिफाइंड है? Section 2A of SRA, specific relief act. क्या है वहां? It is a duty enforceable by law, by law. तो what is law? Law made by parties और law considered by legislation. समझना, law made by parties या law considered by legislation, ठीक है। तो parties must perform their respective promises, ठीक है, अनलेस एक्सक्यूज ऑफ law, जो कि सेक्शन 37 कहता है। अब जो मस्ट वर्ड यूज किया गया है सेक्शन 37 में, जो मस्ट वर्ड यूज किया गया है मस्ट, ये राइज देता है आपको इन्फोर्सिबिलिटी के, इन्फोर्सिबिलिटी, ठीक है, enforceability. It means binding force, binding force of law. तो जब ये बाइंडिंग फोर्स ऑफ law हो गया, तब अब हम इसे क्या कह सकते हैं कि law between the parties because it is limited to the obligation, how, when, what, why to perform, ठीक है। It is a law made by parties, किस ऑब्लिगेशन में? इन्हीं में। अब law, लेजिस्लेचर का law और law पार्टीज का law, इन दोनों में क्या डिफरेंस है? तो लेजिस्लेचर का जो law है वो मेड बाय लेजिस्लेचर होता है। अच्छा, उसके बाद ये प्रॉपर डिस्कशन के थ्रू निकलता है, पार्लियामेंट्री डिस्कशंस होते हैं, उनके डिबेट्स के थ्रू निकलता है, इनमें प्रॉपर कंसिडरेशंस होते हैं, लोकसभा राज्यसभा, आपको पता है law कैसे बनाया जाता है, किस तरीके से बनता है। और साथ ही साथ इसमें लार्जर सोसाइटल इंटरेस्ट इन्वॉल्व होता है। law सोसाइटी के लिए बनाया जाता है, समाज के लिए बनाया जाता है, इंडिविजुअल के लिए law नहीं बनाया जा सकता बेसिकली। लेकिन अगर इंडिविजुअल भी क्लास है तो उसको law बनाया जा सकता है, आपको जैसे पता है, ठीक है। आर्टिकल 14 में आपने पढ़ रखा है कि एक व्यक्ति भी एक क्लास हो सकता है, उसके लिए law बनाया जा सकता है। और जब हम इसकी बात करते हैं, पब्लिक नेचर की बात करते हैं, तो then it is a right in rem, जहां सोसाइटी का इंडिविजुअल से संबंध होता है। किससे संबंध होता है? सोसाइटी का इंडिविजुअल से, सोसाइटी टू इंडिविजुअल, दूसरा जहां person to person, binding on persons, ठीक है, बाइंडिंग ऑन पर्संस, ये हो गया right in personam, right in personam. ये हो गया right in rem, right in rem, ये राइट इन रेम हो गया, ये राइट इन पर्सोनम हो गया। अब सोसाइटी जो है यहाँ पर्सन टू पर्सन जहां रन कर रही है, तो ये obligations, obligations created by, created by law, obligations created by law made by parties, made by parties, obligations created by law made by parties. तो ये राइट इन पर्सोनम की बात कर रहा है। तो Indian contract act right in rem की बात करता है, पर्सोनम की बात करता है, तो आपको पता है क्या बात करता है, राइट इन पर्सोनम की बात करता है, क्योंकि इसमें दो लोगों के राइट्स इन्वॉल्व हैं। दैट्स इट, ठीक है, ठीक है। अब आपसे आ, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, जहां अभी इंट्रोडक्शन वाला ही पार्ट चलेगा। हमको लगता है एक से दो लेक्चर और चलेंगे, एक, एक, एक ही लेक्चर और चलेगा इस, जिसमें मैं इंट्रोड्यूस ही कराऊंगा इसको भी। अभी आपको समझ में आ रहा होगा, धीरे धीरे चीजें खुल रही होंगी, तो अभी और भी चीजें खुलेंगे, फिर हम इसको चैनलाइज तरीके से चलेंगे, कैसे किस तरीके से लेके चलना है इसको, ठीक है। ओके, गुड लक, एंजॉय करते रहो, ऑल द बेस्ट।